हाई गाईज देर ठाक और इंपायर तो आज के इस वीडियो में गाईज हम लोग बात करने वाले हैं पबजी मोबाइल के एक एचीवमेंट की कि उस एचीवमेंट को आपको कैसे इजी तरीके से कंप्लेट करना इसे वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा ये बताने से पहले गाईज से मेरे 19,000 सस्क्राइबर होने वाले हैं जिन्होंने भी मेरा इंस्टा अभी तक फालो नहीं किया है जा करके फालो करो क्योंकि 19,000 सस्क्राइबर होते ही मैं 100 रुपय का गूगल रिडीम कोड डालने वाला हूँ वहाँ पर इस्टोरी में तो या फिर गाईज उससे आप डारेक्ट यूसी भी परचेस कर सकते हो तो गाईज जो भी लखी होगा जो पहले देख लेगा वो रिडीम कर लेगा तो जिसने भी फालो नहीं किया है जाए डिस्क्रिस्टन में लिंक दिया हुआ है वहाँ से जाकर के मेरे इंस्टा को फालो क कर लिजिए अगर गाईज आप लखी होते हो तो आपको 100 रुपय का गूगल प्ले वाउचर कोड मिल जाएगा अगर नहीं होते हो तो 20,000 सब्सक्राइबर होते ही फिर से मैं ऐसा ही करने वाला हूँ तो चलिए गाईज अब हम लोग देख लेते हैं अपना एचीमेंट की क यह एचीमेंट है और उसको आपको कैसे कमप्लेट करना है तो इसके लिए हम लोग चलेंगे सबसे बहले अपने मिसन में हम लोग चलेंगे अपने अचीमेंट में और अचीमेंट में उपर से तीसरे करने पढ़ेंगे और आपका ये वाला achievement complete हो जाएगा तो सबसे पहला पार्ट ये कि आपको 10 इनमी airborne में किल करना है airborne मतलब हो गया कि हवे में हवा में होना चाहिए और उसको आपको किल करना है दूसरा है कि आपको 10 इनमी वाटर के अंदर जहां पर मेरा ये वाला achievement देख लीजे complete हो चुका है और मुझे 20 achievement point और एक supply credit coupon यहां से मिल चुका है तो मैंने कैसे किया और किस तरीके से आप वो करना है इस वीडियो में आपको ये भी बताता हूँ तो इसके लिए हम लोग को पहले पार्ट complete करने के लिए आप कोई भी map लगा लीजे मैं यहाँ पर मीरा मार लगा रहा हूँ आप चाहे तो इरेंगल भी लगा सकते हैं सायराओं भी लगा सकते हैं फिर विकेंडी भी लगा सकते हैं इसके बाद गाइस दे गेम को start कर देना है गेम को start साइड नहीं open करना है होलो लगा हो तो होलो नहीं open करना है रेड डॉट नहीं open करना है केवल गाइस आप जो सामने डॉट दिख रहे हैं hair cross इससे गाइस आपको enemy kill करना है अगर गाइस आपने इससे 10 enemy kill कर दिये तो पहला पार्ट जो है guys वो complete हो जाएगा तो guys मेरे पास आ चुका है एक बाट है जिसको kill करके मैं आपको दिखा देता हूं तो देख लिजे guys आपके सामने hair cross है और hair cross को बंदे के उपर ले जाकर के उसको kill करना है तो देख लिजे guys मैंने उसको knock कर दिया है knock करने के बाद उसको finish कर दीजे hair ही cross से तो guys आपका वहाँ पर एक count हो जाएगा इसी तरीके से आपको 10 इनमी kill कर लेने है तो guys आपका पहला part without using scope complete हो जाएगा तो दूसरा part है guys की आपको water के अंदर 10 इनमी kill करना है यानि की इनमी जो है वो पानी के अंदर होना चाहिए तो guys जब भी कोई real बंदा होगा वो बहुत ही कम आपको पानी में मिलेगा लेकिन guys बाट बहुत ही ज्यादा मिलते हैं और वो किस area मिलते हैं इसके लिए आप खेलना पड़ेगा इरंगल मैप और देखे जहां पर मैंने red mark किया यहां पर guys आपको 100% हर एक मैच में एक से दो बोट मिल जाएंगे तो इसके लिए guys आपको उतरना पड़ेगा सबसे पहले ferry pier ferry pier मोतरेंगे तो guys आप पूरा का पूरा area ना उसे cover कर लेंगे क्योंकि guys यहां पर boat 100% होती है क्योंकि यहां पर एक port बना हुआ है boat का जिससे guys आपको boat यहां पर 100% मिल जाएगे तो सबसे पहले guys आपको ferry pier मोतरते ही gun रूटना है gun मिलते ही चाहे जो भी gun हो 77 bullet भी मिल जाए इसके बाद तुरंद guys आपको boat ले लेनी है और जिस area में मैंने मार किया है वहाँ पर guys आपको travel करना है और search करना है कोई boat boat मिलते ही guys आप उसको kill कर दोगे तो आपका उसमें count हो जाएगा याद रखिएगा कि हर एक game में जहां पर मैंने मार किया उस area में आपको एक या दो boat मिलेगा ही मिलेगा और guys अगर आप अच्छे लकी होते हो तो आपको दो या तीन boat भी मिल सकते है या फिर एक boat मिले तो देख लिजए guys हमें एक boat मिल चुका है इसी game के अंदर और जहां पर मैंने मार किया है उसी मार के अंदर हम लोग को ये boat मिला है तो इसको guys आपको kill कर देना है देख लिजए guys हमने cross hair से kill किया है तो guys ये मेरा cross hair वाला जो without using scope है उसमें भी count हुआ होगा तो देख लिजए guys हमें boat कहां पर मिला हमने ferry pier से सुरू किया था और जॉर्जो पोल के पास आगर के मिला ऐसे ही guys आपको 10 enemy kill करना है तो guys आपका दूसरा part complete हो जाएगा लेकिन guys अगर आप lucky होते तो आपको एक ही match के अंदर 2-3 boat मिल सकते हैं या फिर guys एक ही boat मिले लेकिन मिलेगा हर एक match में 100% अब guys हम लोग का है तीसरा part airborne enemy तो इसके लिए guys आपको लगाना है सैन होक मेप और उसमें उतरना है सोलो याद रखेगा बहुत ही ध्यान से मैं बता रहा हूँ उसमें उतरना है सोलो क्योंकि guys हवे में kill करना है तो सोलो लगाईए जिससे कि guys आप उसको kill करो तो वो निंचे तक ना आप आए उसको बिल्कुल पिनिसी कर दो उपर हवे में ही तो इसके लिए guys आप लगाईए सोलो मैच और उसमें लगाईए सैन होक मैप क्योंकि सैन होक मैप में किनारे तक का घर होते हैं जिससे कि guys आपको easy पड़ेगा गर लेना जो कि guys offline बंदे को kill करना बहुती easy है हवे में तो यहाँ पर guys सबसे पहले आपको mark लगा देना है कि offline बंदा कहा लेन्ड होगा और उसके आसपास जो भी house हो बिल्कुल पास में जो house हो उस पर land होना है जिससे कि guys आप gun लेकर के offline बंदे पर जहाँ पर आपने mark किया है वहाँ पर आप पहुच सको तो guys यह होगा कि वो बंदा धीरे-धीरे हवे में ही land हो रहा होगा और उसको guys आपको हवे में kill कर देना है तो सबसे पहले guys आपको जल्दी से जल्दी gun ढूडनी है जिससे कि guys आप अपने mark पर पहुच सको जहाँ पर guys आपका offline बंदा land हो रहा है तो इसके लिए guys सबसे पहले gun जो भी आपको मिल जाए gun ले लिजीए gun लेने के बाद guys आपको अपने mark की तरफ जाना है और mark की तरफ हवे में उपर की side देखना है कही न कही से आपको parasuit open होता हुआ दिखेगा और धीरे धीरे बंदा land होता हुआ दिखेगा जैसे guys आपको वो दिखे देखे सामने बिल्कुल दिखरा है और इसके बाद तुरंत आपको target करके उसको guys kill कर देना है तो यहाँ पर देख लिजे guys मैंने इसको हवे में ही kill कर दिया तो मेरा airborne का एक complete हो चुगा होगा इसी तरीके से guys मैं आपको एक बार और करके दिखा देता हूँ जिससे कि आपको समझ में आए कि यह easy है hard नहीं है solo में करना और वो भी sandhawk map के अंदर याद रखेगा irangle में करेंगे तो guys हर एक कौने में घर नहीं मिलेगा और guys अगर आप मिरा मार में करेंगे तो हर एक कौने में घर नहीं मिलेगा लेकिन sandhawk map में guys किनारे किनारे घर होते हैं जिससे कि guys आपको easy पड़ेगा gun डूडना गन डूड लिये तो गाईज आप मार्क पर बहुती जल्दे पहुचोगे मार्क पर पहुचोगे तो गाईज वहाँ पर हवे में आपको इनमी मिल जाएगा जिसको गाईज आपको किल करना पड़ेगा तो यहाँ पर गाईज मैं आपको दूसरी बार दिखा रहा हूँ करके पहली बार मैंने आपको दिखा दिया था अब गाईज दूसरी बार दिखा रहा हूँ जिससे कि गाईज आपको समझ में आ जाए कि यह सोलो मैच में बहुती ज़्यादा इजी है करना तो यहाँ पर अब देख लिजे मेरे पास गन हो चुकी है तो यहाँ पर बहुती तेजी में आपको जाना है अपने मार की तरफ देख लिजे गाईज सामने आपको एक बंदा हवे में देख रहा हो कितनी इजी तरीके से आप इसको मार सकते हो क्योंकि गाईज बहुती सुलो तरीके से ये लैंड हो रहा है मैं इसलिए दोड़ रहा हूं क्योंकि गाईज अभी मुझे कोई स्कोप नहीं मिला है नहीं तो मैं वहीं से मार देता और यहाँ पर आइरन साइड है मेरे पास तो थोड़ा पास में जाने के बाद गाईज देख लिजे आपको हवे में इसको किल करना है तो देख लिजे दूसरा किल हो चुका है मेरा तो इस तरीके से आपको 10 इनमी किल कर लेने है तो आपका 10 इनमी एर बार्न वाला कम्पलेट हो जाएगा दूसरा तरीका गाइस यह होता है कि आप game के अंदर हो और कुसी house में आपको दिख रहा है बंदा और वो जास खिड़की से jump लेता है या पिर कहीं उपर वाड़ी छट से jump लेता है और जंप लेने के बाद guys वो हवे में रहता है उस हवे में भी guys अगर आप kill कर देते हो तो भी guys आपका air born में count हो जाएगा याद रखे guys ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप केवल achievement complete करने के लिए उतरे हो तो guys achievement complete होने के बाद अपने आपको kill करवा लिजेगा गेम को left मत करिएगा नहीं तो guys आपका achievement में count नहीं होगा तो इतना कर लिजेगा और guys आपका ये वाला supreme marksman का achievement जो है वो complete हो जाएगा ऐसे ही guys आपको 10-10-10 करके 30 in me kill करने हैं तीनों तरीके से तो guys आपका complete हो जाएगा और guys इंस्टाग्राम पे follow करना मत बूलिएगा 19,000 सब्सक्राइबर होते ही मैं वहाँ पर 100 रुपए का google play redeem code डालूँगा जिसको guys redeem करके आप यूसी ले सकते हो तो guys इसे वीडियो जन करिएगर आपको अच्छी लगी हो आपको अपको स्वाएबर हो